हाय गाइस तो आज हम देखेंगे सैमसंग के बजट फ़ोन में जो न्यू एंड्रॉयड अपडेट है, उसमें हम लॉक स्क्रीन में क्या क्या नई चीज़ें कर सकते हैं। तो देखिए, आप बजट फ़ोन है इसलिए कुछ ही न्यू फीचर्स ला सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर टैप होल्ड करना पड़ेगा, उसके बाद पिन डालना है, फिर आप जैसे क्लॉक है तो उसकी, उसके बाद अंदर टैप करेंगे तो आप उसमें न्यू क्लॉक स्टाइल्स कुछ ही है, एक दो पाँच है, इसमें से कोई भी आप बदल सकते हैं। देखिए न्यू क्लॉक स्टाइल, उसमें कलर भी आप चेंज कर सकते हैं। उसके बाद देखिए फिर आपको टैप करना पड़ेगा, पासवर्ड डाल के, और कुछ है वो हमको दिखाते हैं। ये जो है नोटिफिकेशन पैनल, उसको आप आइकॉन या डिटेल्स, डिटेल्स में करेंगे तो यहाँ पे जो भी नोटिफिकेशन आएगी वो आपको डिटेल में दिखेंगी और उसके आपका उस पर ट्रांसपेरेंसी भी बढ़ा घटा सकते हो। देखिए ये ट्रांसपेरेंसी बढ़ गई और ये ज़्यादा करेंगे तो क्लियर हो गया। और ये है auto reverse text colour, colour change हो जाएगा इससे। इसके बाद वो जो नया फीचर आया है वो ये है, यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद टैप करेंगे ना तो आप जब इमरजेंसी हो तो आप इमरजेंसी में हो और आपका इमरजेंसी कॉल ना लग रहा हो तो इसके ऊपर ही आप किसी अपने घर वाले का नंबर लिख के उसका नाम भी लिख सकते हो और सेव करके जब भी आपको कुछ एक्सीडेंट होगा वैसा होगा तो इसकी मदद से वो आपको या आपके पापा को किसी को भी कॉल करके ये बता सकेगा कि आप किसी ऐसा कहा है वह ये। और इसके साथ ये दोनों ऑप्शन, ये दोनों आप चाहते होंगे, ये दोनों यहाँ पे नए जितने भी आपकी ऐप्स है उसमें से कोई भी दो ऐप इस दोनों जगह पे आप सेव कर सकते हो। बस यही कुछ चीज़ें थी जो आप न्यू एंड्रॉयड थर्टीन अपडेट जो सैमसंग के बजट फ़ोन में आया है उसमें कर सकते हैं, और कुछ ज़्यादा नहीं है।